आज हम चर्चा करने जा रहे हैं आपसे Waterfall के बारे में, Waterfall या जलप्रपात के बारे में डिस्कस करने जा रहे हैं। Waterfall या जलप्रपात हम इसका डिस्कशन करने जा रहे हैं कि Waterfall किसे कहते हैं या जलप्रपात किसे कहते हैं। देखिए, हमें नहीं पता कि Waterfall क्या है या जलप्रपात क्या है। एक बात को समझो आपका, बस इतना समझो कि जो शब्द यहाँ पे लिखा हुआ उस शब्दों को ब्रेकडाउन किया करो, शब्दों को तोड़ा करो और शब्दों को तोड़ करके उसका मीनिंग निकाला करो। शब्दों को ब्रेकडाउन करें तो दो पार्ट है, एक है वाटर और दूसरा क्या है, फॉल है आपका। इसका सीधा सा मतलब हुआ आपका कि जल का ऊंचाई से गिरना, हाँ या ना, जल का ऊंचाई से गिरना, सीधा से इसका तात्पर्य है जल का ऊंचाई से गिरना, यानी कि नदी का जल, नदी का जो पानी है, जब ये ऊंचाई से नीचे गिरेगा तो इसी को क्या बोल दिया जाएगा, इसी को Waterfall कह दिया जाएगा, इसी को जलप्रपात कह दिया जाएगा। क्वेश्चन उठा कि जल ऊंचाई से नीचे गिरेगा, ऐसा क्यों होगा, क्या समस्या आ गई है कि जल समझो ऊंचाई से नीचे गिरेगा। बात को ध्यान से सुनिएगा, ठीक है। हमें जानना है कि पानी, हाँ इतना क्लियर हो गया कि Waterfall का मतलब पानी का ऊंचाई से कहाँ गिरना, नीचे गिरना। इसी को कभी-कभी हम और आप झरना बोल देते हैं। क्या बोल देते हैं, झरना। क्वेश्चन ये उठा कि नदी का पानी तो एक ढाल के अनुसार चलता है ना, नदी का पानी कैसे गति करता है, स्लोप के अनुसार गति करता है। तो नदी का पानी जब स्लोप के अनुसार गति करता है तो सिंपल सी बात है, फिर पानी नीचे क्यों गिरने लगा, उसे तो ढाल के अनुसार फ्लो करना चाहिए। मान लीजिए क्या कहते हैं, यहाँ पे स्लोप बना हुआ है, मान लो यहाँ पे स्लोप बना हुआ है, तो पानी समझो ढाल के अनुसार प्रवाहित होगा ना। फिर क्यों ऐसा हो गया कि पानी अचानक से ऊपर से नीचे गिर गया? और जब वेट, जब तक पानी ऊपर से नीचे नहीं गिरेगा तब तक Waterfall बनेगा नहीं, ठीक है। अब बताओ इस फिगर को देखो, इस फिगर में पानी तो इजी वे में स्लोप के अनुसार फ्लो कर रहा है ना, तो स्लोप के अनुसार फ्लो कर रहा है पानी, तो अचानक से ऊपर से नीचे तो गिरेगा नहीं, या गिरेगा? और अचानक से जब ये पानी ऊपर से नीचे नहीं गिरेगा तो Waterfall तो बनने वाला नहीं है। फिर Waterfall बनेगा कैसे? क्योंकि कॉन्सेप्ट तो वही है। कल आप लोगों ने रिवर प्रोफाइल पढ़ा था, हाँ या ना, ठीक है। कल आप लोगों ने रिवर प्रोफाइल पढ़ा था, ठीक है। और रिवर प्रोफाइल में हमने देखा था कि स्लोप से लेकर आपका सोर्स से लेकर के निकास तक, कहाँ से, स्रोत से लेकर निकास तक जो नदी है एक ढाल के अनुसार, एक स्लोप के अनुसार प्रवाहित होती है। कल के रिवर प्रोफाइल में कभी कहीं भी मैंने नदी के पानी को ऊपर से नीचे गिराया था? ऊपर से नीचे जब नहीं गिराया तो फिर क्या रीजन है कि Waterfall बन जाता है या जलप्रपात बन जाता है? कुछ तो रीजन होना चाहिए कि Waterfall बनेगा या जलप्रपात बनेगा, हाँ या ना? समझिए ध्यान से। देखो होता क्या है कि मान लीजिए सपोज कीजिए, मान लेते हैं यहाँ पे ये चट्टाने हैं, ध्यान से समझिए। सपोज कीजिए हम मान लेते हैं ये मान लो चट्टाने हैं, ठीक है, सिंपल सी ये नदी प्रवाहित हो रही है और नदी का जो जल है ये स्लोप के अनुसार कहाँ आ रहा है, नीचे आ रहा है और इजी वे में नदी का पानी मूव कर रहा है, ठीक है। अब मान लेते हैं ये चट्टान ए है, ये चट्टान बी है और ये चट्टान क्या है, सी है। अब नदी के मार्ग में समझो आपका चट्टाने हैं। हमने बोला कि जब, जब भी हम रॉक्स की बातें करते हैं, जब भी हम चट्टान की बातें करते हैं, दो बातें हो सकती हैं। पहला, या तो चट्टानें कठोर हो सकती हैं, हार्ड हो सकती हैं, या तो चट्टानें क्या हो सकती हैं, मुलायम हो सकती हैं, सॉफ्ट हो सकती हैं। यही दो पॉसिबिलिटी है। तीसरी भी कोई पॉसिबिलिटी है तो बताइए। क्या आपको लगता है कि इस दो के अलावा तीसरी भी कोई पॉसिबिलिटी हो सकती है? हाँ ना बोलो। ठीक है, जस्ट इमेजिन, मान लीजिए ये चट्टान कठोर चट्टान है, ये चट्टान कठोर चट्टान है, ये चट्टान समझो मुलायम चट्टान है, और फिर से मान लेते हैं ये चट्टान कठोर चट्टान है। हमें यहाँ पे दिख रहा है कि कठोर और मुलायम जो चट्टाने हैं वह समझो एक के ऊपर बैठी हुई है। अब बताओ ए, बी और सी तीन चट्टाने हैं ना, एक के ऊपर बैठी हुई हैं। इन चट्टानों को क्या बोला जाए? ये चट्टाने एक दूसरे के समानांतर हैं या ये चट्टाने एक दूसरे के लंबवत हैं? क्या बोला जाए? या तो लंबवत या तो समानांतर। कितने लोग हो जो मान के चल रहे हो कि ये चट्टाने एक दूसरे के लंबवत हैं? लंबवत वाले हाथ उठाओ। ये चट्ट अभी तो बड़े तेजी में बोला था कि लंबवत है। मुझे नहीं पता, मैं नहीं जानता कि ये चट्टाने लंबवत हैं कि समानांतर हैं। आपको बताना है। मेरे क्वेश्चन को बड़े ध्यान से सुनो। फिर से क्वेश्चन पूछ रहा हूं कि तीन चट्टाने हैं ए, बी और सी। आपको क्या लगता है कि तीनों चट्टाने एक दूसरे के लंबवत हैं या एक दूसरे के समानांतर हैं? श्योर हो? श्योर हो? मुझे तो ऐसा नहीं लग रहा है, मुझे तो ऐसा नहीं लग रहा है। लंबवत और समानांतर। आज भी, आज भी कोई एग्जाम है क्या? आ, आज भी है? अच्छा, क्लास देख के समझ में आ जाता है, क्लास देख के समझ में आ जाता है। आज देखो कुछ लोग नहीं आए हुए हैं, इसका मतलब वो एग्जाम दे रहे हैं ना।
अच्छी बात है, आप लोग एग्जाम दिया कीजिए, एग्जाम देना चाहिए। मेरी बातों को थोड़ा सुनो, फिर टॉपिक पे आते हैं। अच्छी बात है, एग्जाम देना चाहिए और एग्जाम आप दीजिए भी। प्रॉब्लम बस एक है कि जो आपने लक्ष्य निर्धारित किया है, जो आपने टारगेट डिसाइड किया है, कम से कम उसके बारे में सोचो। आई बात में प्रॉब्लम क्या है कि आपने टारगेट, मैं बिल्कुल मना नहीं कर रहा हूं कि एग्जाम मत दीजिए, दीजिए, लेकिन क्वेश्चन ये है कि आपने जो टारगेट डिसाइड किया है उसके लिए आप कितना ज़्यादा डेडिकेटेड हैं। अगर आप डेडिकेटेड नहीं हैं तो प्रॉब्लम है। आई बात में आपने BPSC का एग्जाम सोचा है, UPSC का एग्जाम सोचा है, तो कम से कम दो साल, डेढ़ से दो साल कम से कम BPSC और UPSC के बारे में ही सोचो। ठीक है, प्रॉब्लम क्या है जानते हो? मेरी बात को सुनो। मान लो तुम UPSC सोच रहे हो, BPSC सोच रहे हो, तो इसको तुमको टूट कर चाहना पड़ेगा, तब वो तुम्हें अपनाएगी। आईवासन में तुम्हारा प्यार सबके ऊपर है। तुम UPSC को थोड़ा प्यार लुटा देते हो, थोड़ा BPSC को, थोड़ा सा दरोगा को लुटा दिया तुमने, थोड़ा सा सीजीएल को लुटा दिया तुमने, थोड़ा सा क्या कहते हैं टीचर को भी लुटाओगे, तो हर जगह प्यार लुटाते रहोगे तो कोई अपनाने वाला नहीं है। कम से कम दो साल तो टूट कर चाहना पड़ेगा ना, ठीक है, तब जाकर वो सपना पूरा होगा और तब जाकर समझो UPSC या BPSC बोलेगी तथास्तु। क्या बोलेगी? तथास्तु। आप बताइए, आपके आपके एंशिएंट में लोग जब भगवान की तपस्या करते थे तो भगवान तुरंत आते थे क्या? और तपस्या को पूरा होने में कई बाधाएं आती थी आईवासन में, लेकिन जो व्यक्ति उन बाधाओं को छोड़कर डेडिकेट होता था उसको क्या बोला जाता था? तथास्तु। आप सोचिए आप क्या कर रहे हैं। आप एग्जाम दीजिए, कोई प्रॉब्लम नहीं है। मैटर ये है कि जो आपने सोचा है आप उसके बारे में कम से कम डेढ़ से दो साल तो सोचिए उसके बारे में, डेडिकेट होकर उसके बारे में जानिए। क्वेश्चन कितना सिंपल था कि ये पैरेलल है या आपका समझो परपेंडिकुलर है, नहीं आपका मैक्सिमम लोग बोल रहे हैं पैरेलल है। कैसे पैरेलल है भाई? पैरेलल का मतलब एक दूसरे के अगल बगल बैठना ना, एक दूसरे के अगल बगल बैठा है, ऊपर बैठा है। तुम्हारे सर के ऊपर किसी को बैठा दूंगा तो पैरेलल होगा कि लंबवत होगा? ये सर के ऊपर बैठा कि अगल बगल बैठा है? तो कैसे आपने बोल दिया पैरेलल है? पहले आपने क्या बोला, क्या मतलब होता है, हैं? क्वेश्चन को ध्यान से, मेरा क्वेश्चन क्या था कि ये चट्टानें एक दूसरे के, ठीक है, जब चट्टान एक दूसरे के ऊपर बैठी हो तो परपेंडिकुलर है, ठीक है, लेकिन चट्टान एक दूसरे के अगल बगल बैठी है तो समानांतर। लेकिन अगर मेरा क्वेश्चन ये होता कि ये चट्टान पृथ्वी के सतह के, तो बोलते समानांतर।
क्वेश्चन का आंसर तुरंत चेंज हो जाता कि ये चट्टानें पृथ्वी के सतह के समानांतर हैं, ये सतह है, सतह पे लेटी हुई हैं, हाँ या ना, लेकिन एक दूसरे के क्या हैं, लंबवत हैं आपका। तो याद रखना कि जब चट्टानें कठोर व मुलायम चट्टानें एक दूसरे के लंबवत होती हैं, अगर किताब में लिखा हुआ है पृथ्वी के सतह के समानांतर तब भी ठीक है। आरिवासन में अब देखो एक दूसरे के लंबवत है। आप बताओ कठोर जो चट्टान है, हमने और आपने चर्चा किया है कि अगर कठोर चट्टान होगी तो इस कठोर चट्टान का कटाव ज्यादा होगा, हाँ या ना, कम होगा। हाँ, कुछ लोग भावनाओं में बह के बोल रहे हैं, हाँ बिल्कुल ठीक बोल रहे हैं, ठीक है। भावनाओं पे क्या रखना है, नियंत्रण रखना है, कंट्रोल रखना है। कठोर चट्टान का कटाव कम होगा और मुलायम चट्टान का, ठीक, मुलायम चट्टान का कटाव ज्यादा, कटाव ज्यादा। चलिए, हम और आप जानते हैं कि नदी जो है वो अपरदन का, कटाव का सबसे बड़ा फैक्टर है, हाँ या ना। अब देखो ये चट्टान कठोर को भी काटेगी और किसको काटेगी, मुलायम को। सब लोग बताओ, अगर इस चट्टान को काटेगी तो ये लाइन, ये चट्टान यहीं रहेगी या ये वाला भाग कट जाएगा तो ये पीछे हटेगी। ये देखो कट रही है चट्टान, ये चट्टान कट रही है, कौन सी चट्टान कट रही है, कठोर चट्टान। इसकी तुलना में मुलायम चट्टान ज्यादा कटेगी। देखो इसकी तुलना में मुलायम चट्टान क्या होगी, ज्यादा कटेगी। ये मुलायम चट्टान यहां तक कट गई, हाँ या ना। फिर से कठोर चट्टान ये कम कटेगी, हाँ या ना, ये कम कटेगी। अब देखना ध्यान से, अब जो बताओ कटाव के बाद जो फिगर बनेगा, समझो कटाव के बाद जो फिगर बनेगा, ये देखो ये यहां से ऐसे होगा ना, हाँ या ना, ये वाला भाग ऐसे होगा और ये वाला भाग ऐसे हो जाएगा ना, हाँ या ना, जल्दी बोलो, ठीक है। अब इस वाले फिगर को मैं अलग बनाने जा रहा हूं। इस फिगर को पहले एक बार ध्यान से आप देख लीजिए। अब देखो मैं इरेज कर रहा हूं, अब देखो इसको मैं इरेज कर दिया मैंने, ये वाला भाग मैंने इरेज कर दिया, देखना ध्यान से। अब ये वाला जो होगा यहां से ऐसे आके ऐसे आ जाएगा, ठीक है, और ये वाला भाग ऐसे चलेगा, ठीक है। पहले ये बिल्कुल पैरेलल ऐसे सीधा था ना, तो वाटर बिल्कुल आसानी से स्लोप के अकॉर्डिंग आ रहा था। अब बीच वाला भाग कट गया तो बताओ इसका बेस तो कट गया ना, हाँ या ना। अब बीच वाला जो भाग जहां पे पानी जाता तो, तो खत्म हो गया, तो पानी ऊपर से धड़ाम से कहां गिरेगा, नीचे। अब ये पानी ऊपर से कहां गिरता है, अब ये पानी ऊपर से नीचे गिरता। अब बताओ अगर ये पानी यहाँ पे ऊपर से नीचे गिरेगा तो ये वाला भाग ऐसे ही रहेगा, ये भी कटेगा, ये भी कटेगा, तो गड्ढा बनेगा कि नहीं बनेगा, ये यहाँ पे गड्ढा बन जाएगा और ये पानी यहाँ पे ऐसे नीचे गिरता रहेगा समझो, और ऐसे फ्लो करेगा।
क्लियर हुआ? ठीक है, अब बताओ यहां पे क्या बन गया? अब इसी का नाम क्या है? जलप्रपात है, या इसी का नाम है Waterfall, Waterfall या जलप्रपात। क्लियर हुआ इतना? अब बातों को ध्यान समझना, ये लगातार कटता जाएगा, सारे लोग ध्यान सुनो, ये बीच वाला भाग लगातार क्या होता जाएगा? कटता जाएगा। तो ऊपर वाली चट्टान का जो बेस है, जो आधार है, वो क्या हो रहा है? क्या हो रहा है? कट रहा है। तो बताओ ये चट्टान ऐसी ही खड़ी रहेगी या कुछ टाइम के बाद टूट जाएगी? टूट जाएगी। तो ये Waterfall यहीं रहेगा, पीछे चलेगा, पीछे चलेगा। तो ऐसे Waterfall फॉल को स्टेबल बोला जाए या अनस्टेबल? तो ऐसे Waterfall को बोलते हैं अस्थायी। क्या बोलते हैं? अस्थायी जलप्रपात या अनस्टेबल जलप्रपात, अनस्टेबल आपका Waterfall, अनस्टेबल Waterfall. ये पहला केस हुआ। कौन सा केस हुआ आपका? ये पहला केस हुआ आपका। ध्यान से सुनिए, दूसरे केस की तरफ चल रहे हैं, बस फिगर को देखना। जस्ट इमेजिन, मान लीजिए ये चट्टाने कुछ ऐसे हैं, ये चट्टाने कुछ ऐसे हैं। आई बात सुनिए, मान लेते हैं ये कठोर चट्टान है, ठीक है, ये मुलायम चट्टान है, और ये भी कैसी चट्टान है? मुलायम चट्टान है। आई बात सुनिए, अब थोड़ा इस फिगर को देखना, पहले इस फिगर को मैं ऐसे बनाऊंगा, इस फिगर को मैं ऐसे बनाता हूं। ये देखो, कठोर है, मुलायम है, मुलायम है। अब देखो ये चट्टानें एक दूसरे के अगल बगल बैठी हैं ना, हाँ या ना? अगर ये चट्टानें एक दूसरे के अगल बगल बैठी हैं तो मैं क्या बोलूंगा? ये चट्टानें एक दूसरे के क्या हैं? समानांतर हैं। जस्ट इमेजिन, मान लीजिए यहाँ पे नदी फ्लो कर रही है, नदी प्रवाहित हो रही है, तो हम और आप जानते हैं कि मुलायम चट्टान का कटाव ज्यादा होगा। देखिए मान लीजिए इतना कठोर चट्टान का कटाव हुआ, ये मुलायम चट्टान का कटाव हुआ, ये मुलायम चट्टान का कटाव हुआ, यही होगा ना। ठीक है, इसका मतलब आपका कटाव के बाद, अपरदन के बाद, अपरदन के पश्चात या अपरदन के बाद ये फिगर कुछ ऐसा बनेगा। ठीक है, ये ऐसा बनेगा, यही बनेगा ना, बोलो ऐसा ही बनेगा ना। अब पानी समझो यहां से आएगा, ऊपर से कहां गिरेगा? ऊपर से पानी कहां गिरेगा? नीचे गिरेगा। और ऊपर से पानी नीचे गिरेगा तो क्या बोलेंगे इसे? जलप्रपात। अब बताओ Waterfall, ध्यान सुनना। अब बताओ ये वाली जो चट्टान है, ये चट्टान कैसी है? कठोर चट्टान है। तो कठोर चट्टान का कटाव तो कम होगा ना, हाँ या ना? तो ये चट्टान इसको पीछे हटने नहीं देगी, क्योंकि कैसी चट्टान है? कठोर चट्टान। ये जब पूरी तरह से कठोर चट्टान कट जाएगी तब ये पीछे हटेगा ना, लेकिन ये पूरी तरह से नहीं हटेगी क्योंकि कैसी चट्टान है? कठोर। तो ये बताओ जलप्रपात आपका पीछे हटेगा या स्थायी रहेगा? तो ऐसे जलप्रपात को बोलते हैं स्थायी जलप्रपात, ठीक है, या स्टेबल Waterfall, स्टेबल Waterfall या स्थायी जलप्रपात बोलते हैं, ठीक है। तो आपको डिसाइड ये करना पड़ेगा कि चट्टानें कैसी हैं, कठोर और मुलायम चट्टानें एक दूसरे के लंबवत हैं या कठोर और मुलायम चट्टानें एक दूसरे के समानांतर हैं। लंबवत होंगी कठोर और मुलायम चट्टानें एक दूसरे के तो अस्थायी जलप्रपात बनेगा, और एक दूसरे के समानांतर होंगी तो स्थायी जलप्रपात या स्टेबल Waterfall बनेगा। क्लियर है? ठीक है, चलिए बनाना स्टार्ट कीजिएगा। हाँ, आ गया पीछे वाला। पहले एक लाइन लिखेंगे जलप्रपात, हेडिंग आपने जलप्रपात डाला हुआ है ना, Waterfall या जलप्रपात। क्या गेट खुलवा दें? देख लीजिए। हाँ ठीक है, पांच मिनट में खुल जाएगा अभी। चलिए एक लाइन लिखिएगा फिर बनाइएगा। देखो, जलप्रपात का सामान्य अर्थ, जलप्रपात या Waterfall का सामान्य अर्थ, जलप्रपात का सामान्य अर्थ, सामान्य अर्थ नदी के जल का, जलप्रपात का सामान्य अर्थ नदी के जल का ऊंचाई से नीचे गिरना है। नदी के जल का ऊंचाई से नीचे गिरना है, नीचे गिरना है। पैराग्राफ चेंज कीजिएगा। नदी के मार्ग में, नदी के मार्ग में, नदी के मार्ग में जब कभी, जब कभी कठोर तथा मुलायम चट्टानें, कठोर तथा मुलायम चट्टानें एक साथ उपस्थित होती हैं। नदी के मार्ग में कठोर तथा मुलायम चट्टानें एक साथ उपस्थित होती हैं, एक साथ उपस्थित होती हैं। ब्रैकेट में डाल दीजिएगा, ब्रैकेट में एक दूसरे के समानांतर या एक दूसरे के लंबवत, in bracket parallel to each other और परपेंडिकुलर टू ईच अदर, एक दूसरे के समानांतर या एक दूसरे के लंबवत, एक दूसरे के समानांतर या एक दूसरे के लंबवत, ब्रैकेट क्लोज, ब्रैकेट क्लोज उपस्थित होती हैं। इस स्थिति में, इस स्थिति में, इस स्थिति में नदी के द्वारा, नदी के द्वारा, नदी के द्वारा मुलायम चट्टानों, नदी के द्वारा मुलायम चट्टानों का अपरदन, मुलायम चट्टानों का अपरदन कटाव शीघ्रता से होता है। मुलायम चट्टानों का अपरदन या कटाव शीघ्रता से होता है, शीघ्रता से होता है, जबकि कठोर चट्टानें शीघ्रता से होता है, जबकि कठोर चट्टानें अपेक्षाकृत, कठोर चट्टानें अपेक्षाकृत मंद गति से, अपेक्षाकृत मंद गति से अपरदित होती हैं। मंद गति से अपरदित, अपरदित का मतलब कटाव, इरोजन, अपरदित होती हैं। परिणाम स्वरूप, परिणाम स्वरूप कठोर चट्टानें, कठोर चट्टानें, एक शब्द यूज करने जा रहा हूं, शायद आपने सुना होगा, क्लिफ का नाम सुना है? क्लिफ का मतलब क्या होता है? क्लिफ का मतलब टीला, क्लिफ का मतलब बाहर की तरफ निकला हुआ, क्लिफ का मतलब बाहर की तरफ निकला हुआ, ठीक है। क्या लिखा है? परिणाम स्वरूप कठोर चट्टाने, परिणाम स्वरूप कठोर चट्टाने, कठोर चट्टाने, क्लिफ, ये लिखा हुआ है क्लिफ, क्लिफ के समान, क्लिफ वहां पे लिखा हुआ, इंग्लिश में भी क्लिफ ही बोलते हैं, क्लिफ के समान, समान बाहर की तरफ निकली हुई दिखाई देती हैं। क्लिफ के समान बाहर की तरफ निकली हुई दिखाई देती हैं। परिणाम स्वरूप, परिणाम स्वरूप, परिणाम स्वरूप नदी का जल, नदी का जल ऊंचाई से नीचे गिरता है। परिणाम स्वरूप नदी का जल ऊंचाई से नीचे गिरता है, नीचे गिरता है।
जिससे जलप्रपात, जिससे जलप्रपात परिणाम स्वरूप नदी का जल ऊंचाई से नीचे गिरता है। परिणाम स्वरूप जलप्रपात निर्मित होता है, जलप्रपात निर्मित होता है, निर्मित होता है। इधर देखो सब लोग, ये जहां पे पानी ऊपर से नीचे गिरेगा, सारे बच्चे देखिए आप लोग, जहां से पानी बताओ ऊपर से नीचे गिरेगा वह सामान्य रहेगा, एक गड्ढा बन जाएगा, गड्ढा बन जाएगा। इसे कुंड कहते हैं। क्या कहते हैं? इसे कुंड कहते हैं। भूगोल में इसे बोलते हैं अवनमन कुंड। क्या बोलते हैं? अवनमन कुंड या कुंड का नाम याद रखना। इसलिए जब कहीं जलप्रपात के पास जाओगे ना देखने, तो नीचे वहां पे पानी होगा, उसे कुंड कहते हैं। क्या बोलते हैं उसे? कुंड। अब ये फिगर आप बना सकते हैं, थोड़ा जल्दी बनाइएगा, ठीक है, फिगर थोड़ा जल्दी, ठीक है। अवनयन, हाँ अवनयन कुंड याद रखेंगे। ये तुम्हारा नीचे का बेस है, इसके ऊपर कठोर चट्टान है। जब ये कटेगा तो कब तक रुकेगा ये? ये बेस था ना, बेस जब कट जाएगा तो कहाँ गिर जाएगा? नीचे। तो ये जलप्रपात कहाँ चलेगा? पीछे। इसलिए इसको अस्थायी बोलते हैं। हो गया सबका, ठीक है। दूसरा यहाँ पे लिख दिया आप लोगों ने ना, अस्थायी जलप्रपात लिखा ना, ठीक है। दूसरा फिगर ड्रॉ कर लीजिए, ये फिगर भी ड्रॉ कर लीजिए। क्या बेटा? हाँ ये वाला। एक लोग पूछ रहे हैं मोनाड नॉक क्या होता है, बड़ा समस्या है जिंदगी में, ठीक है। अभी पढ़ाया जा रहा है जलप्रपात, तो उनको क्या जानना है? मोनाड नॉक। इंतजार कीजिए, मोनाड नॉक आ जाएगा जी। दोनों हो सकती है। तुम पूछना क्या चाहती हो, परतदार चट्टानें एक दूसरे के या पृथ्वी के सतह के? ना, क्वेश्चन गलत है। परतदार चट्टानें पृथ्वी के सतह के समानांतर होती हैं। आई बात में? अब ये चट्टानें एक दूसरे के समानांतर भी हो सकती हैं और एक दूसरे के लंबवत भी हो सकती हैं। अगर चट्टान एक के ऊपर एक चलती चली गई तो एक दूसरे के क्या हो गई? लंबवत। और अगर अगल बगल बैठ गई तो एक दूसरे के समानांतर। लेकिन ये परतदार चट्टानें पृथ्वी के सतह के समानांतर होती हैं। तो जो आप पूछ रही हैं उसमें ये जानना पड़ेगा पूछना क्या चाहती हो, ठीक है। किताबों में लिखा होता है कि पृथ्वी की अवसादी चट्टानें समानांतर होती हैं, ये लिखा होता है ना, तो वहां पे जाके लिखिएगा पृथ्वी के सतह के समानांतर होती हैं, वो आधा अधूरा लिखा हुआ है, ठीक है ना। बैठ जाइए।
पहाड़ पे पानी कैसे आता है? पहाड़ पे पानी आता है ग्लेशियर से। हो गया ना? कुछ एग्जाम्पल्स लिख लीजिए इसका। बढ़े आगे, सबने ड्रॉ कर लिया? हाँ ना बोल दो। ये देखिए, ये कुछ आपके क्या है एग्जाम्पल्स हैं। Major waterfall of Bihar and and समझो स्टेटस। बिहार के कुछ यहाँ पे Waterfall है, ठीक है। जैसे एक है कोकोलट Waterfall, नाम सुना है क्या? ठीक है, ये तुम्हारा कोडरमा के आसपास मिलेगा ना, न, ठीक है। अरे लिखा है नवादा प्रभु जी, ये चिल्लाओ मत, ये लिखा हुआ है नवादा, नवादा लिखा हुआ है। <laughs> ठीक है, ये क्या है आपका? उसके बाद समझो एक है सुकलदारी, नाम सुना है? ठीक है, कान्हर नदी है, और कहाँ पे है ये? रोहतास में है। ठीक है, रोहतास में। एक है समझो धुआ कुंड, क्या है यह? धुआ कुंड, काओ नदी है, ये भी कहाँ मिलेगा? रोहतास में मिलेगा। उसके बाद एक है दुर्गावती, कौन सा? दुर्गावती। दुर्गावती तुम्हारा क्या कहते हैं, यूपी बिहार के बॉर्डर वाले इलाके में है, ठीक है। ये दुर्गावती नदी पे है समझो आपका, यह भी कहाँ मिलेगा? रोहतास में। एक है समझो जीरखंड, ठीक है, फुलवारिया, ठीक है, ये मिलेगा समझो भोजपुर में। ऐसे ही तुम्हारा खौरीडाह है, आसाना नदी है, यह भी रोहतास में मिलेगा, ठीक है। रकीम कुंड है, ठीक है, उकरीम कुंड है आपका, ठीक है। और उसके बाद सौरा है। ये सब कुछ कहाँ पे लिखा हुआ है? रोहतास में। इसी तरह समझो आपका देवदरी है और आपका तेलहर खंड है, आपका नाम सुना है तेलहर कुंड आपका, ये सब कुछ कहाँ पे है? रोहतास, रोहतास के पठार में है आपका, ठीक है। तो रोहतास में देख रहे हो ज्यादा है, रोहतास में क्या है? ज्यादा है, ठीक है। एक और तुम लोगों ने सुना होगा आ, लेकिन वो यूपी में है तुम्हारा, चंदौली में है वह, राजदरी देवदरी, नाम सुना है? वो यूपी में है तुम्हारा, कर्मनासा नदी पे, राजदरी देवदरी। कर्मनासा नदी यूपी से होकर कहाँ आती है? बिहार में आती है समझो। तो वहां पर भी आपको कैमूर, स्पेशली जिले का नाम क्या है? कैमूर है, वहां से कर्मनासा समझो, तो वहां पर भी तुमको फॉल मिलेगा या जलप्रपात मिलेगा, ठीक है। ये कुछ क्या कहते हैं बिहार के जलप्रपात है।
ठीक है, इसके बाद समझो अगर भारत के कुछ प्रसिद्ध जलप्रपात की बातें करें तो कल आपको बताया था नर्मदा का धुआंधार जलप्रपात, स्वर्ण रेखा का हुंडरू जलप्रपात, याद आ रहा है। उसी तरह शरावती नदी पे जोग प्रपात, नाम सुना है? शरावती नदी पे समझो जोग प्रपात, नाम सुना है कि नहीं सुना है? ये क्या है, कुछ भारत के प्रमुख समझो जलप्रपात है। देखो यहाँ पे लिखा होगा जोग फाल, लिखा हुआ है ना, जोग प्रपात समझो। नदी कौन सी है? शिमोगा की पहाड़ी कर्नाटक में, ठीक है। उसी तरह समझो आपका एक है बरकाना फाल है, ठीक है, नदी का नाम सीता है, ये भी आपका शिमोगा की पहाड़ी है, ठीक है। उसके बाद समझो आपका खांडाधर फाल है, ठीक है, कोरापानी नाला, और ये है आपका सुंदरगढ़ उड़ीसा की पहाड़ियां। ये क्या है, भारत में कुछ महत्वपूर्ण आपके फॉल हैं। आप बिहार वाले फॉल जरूर याद रखना, ठीक है। भारत के फॉल आपसे नहीं पूछेगा, अगर पूछेगा भी तो या तो नर्मदा का पूछेगा या जोग प्रपात पूछेगा या हुंडरू पूछेगा आपसे। बिहार वाला जरूर आप याद रखिएगा। तो बिहार में आपके कौन कौन से फॉल है आपको याद होना चाहिए। आई बात में। इसी तरह विश्व की बातें करोगे तो अफ्रीका का मैप निकालो जरा, अफ्रीका का मैप निकालो एक बार, विश्व में भी घूम लेते हैं जरा हम लोग एक बार। अफ्रीका का मान जूम कर दीजिए इसको। इतना देर कैसे हो गया है? अच्छा, आप लोगों का अजाम था। हाँ तो क्या कहते हैं, बढ़िया सरकार नहीं चुनोगे तो यही होगा ना। <laughs> सरकार चुनने का अधिकार आप लोगों को है ना, हाँ या ना? आप लोगों ने तो ऐसा सरकार चुना कि पार्टी बदल देता है आदमी, और इस समय क्या कहते हैं वो बिहार पटना को छोड़ करके प्रधानमंत्री बनना चाहते हैं। बिहार की जनता कोई मतलब उनसे नहीं है आपका। कल मैं थोड़ा सा रात में खाना खाने के बाद सोचा कि थोड़ा घूम लेते हैं, ठीक है, घूम तो मैं घूमने निकल गया, तो यहाँ पे समझो एक क्या नाम है उसका जो नाला है, नदी नाम, नदी बोलते हैं उसको, कौन सा नहर, कौन सा, रामपुर नहर, ठीक है, रामपुर नहर, वो नाला है उसको नहर बना दिया, ठीक है। मैं गया समझो क्या कहते हैं उसके आसपास के इलाके में देखा डेवलपमेंट के बहुत चांसेज हैं, अगर सरकार चाहे तो अच्छे से उसको क्या कर दे, डेवलप्ड कर दे, लेकिन सरकार का कोई मतलब नहीं है। तुम्हारे पटना में क्रिकेट का स्टेडियम था वैसे ही पड़ा हुआ है, और देखो क्या कहते हैं रांची में कितना बड़ा स्टेडियम बन गया, आया ना। सरकार, याद रखना सब कुछ क्या है, सरकार। एक अच्छी सरकार है तो वो समझो कम रिसोर्स में भी क्या कर सकती है, डेवलपमेंट कर सकती है। और अगर सरकार का मनोबल अच्छा नहीं है, डेडिकेशन नहीं है, तो सब कुछ होते हुए भी कुछ नहीं कर पाएगी, ठीक है ना। चलो आगे बढ़ते हैं, आ जाओ जरा।
अफ्रीका में आ गए क्या? अफ्रीका में देखो एक विक्टोरिया फॉल लिखा हुआ है, देखो जरा, एक फॉल लिखा होगा, फॉल का नाम है विक्टोरिया फॉल या विक्टोरिया जलप्रपात। गोला बना दीजिए। विक्टोरिया झील नहीं, विक्टोरिया फॉल। झील अलग है, झील अलग है, फॉल अलग है। इधर देखो सब लोग देखो, एक मिनट देखो, यहां देखो, इस वाले भाग में देखना, यहां नीचे वाले भाग में देखो, दिया हुआ है ना, विक्टोरिया फॉल आपको मिल जाएगा। एक फॉल है, फॉल का नाम है आपका विक्टोरिया फॉल। मिल गया, ठीक है, बना लीजिएगा गोला। नदी कौन सी है? एक नदी देखो, क्योंकि देखो एक बार सुनो, पीछे वाले बच्चों एटलस लाए हो, मिल गया विक्टोरिया फॉल। नदी देखो वहां पे जाम्बेजी नदी है ना, ठीक है, तो जाम्बेजी नदी पे एक फॉल है, फॉल का नाम क्या है? विक्टोरिया फॉल है, याद रहेगा। उसके बाद देखो बीच में तुमको एक नदी मिलेगी, नदी का नाम शायद जायरे या कांगो लिखा होगा, लिखा हुआ है ना। उसके ऊपर भी देखो कोई फॉल है क्या? कोई फॉल है? एक आराम से, आराम से, आराम से। सबसे पहले बिल्कुल बीचों बीच में यहां पे देखो ना, ये बीचों बीच में, इस बीचों बीच में देखो एक नदी होगी, नदी का नाम लिखा होगा जायरे, जायरे या कांगो लिखा होगा, लिखा हुआ है। वहां पे कोई स्टैनली लिखा हुआ है, एक जलप्रपात है, जलप्रपात का नाम है स्टैनले जलप्रपात, लिखा हुआ है, गोला बना दीजिए वहां पे, स्टैनले जलप्रपात मिल जाएगा आप लोगों को, मिलेगा स्टैनले जलप्रपात। हमें देखो क्या है, हमें फोकस रहना है बिहार वाले पे। किस पे फोकस रहना है? बिहार वाले पे। लेकिन हमें भारत और आसपास के इलाके में भी देख लेना है, क्योंकि हो सकता है पूछा जाए, ठीक है। तो भारत में कुछ जलप्रपात बड़े बड़े ऊंचाई वाले, जोग प्रपात आपका, धुआंधार जलप्रपात, हुंडरू प्रपात आपका, अफ्रीका में तुम्हारा हो गया आपका स्टैनली प्रपात, विक्टोरिया प्रपात। भारत में ये सारे प्रपात हैं आपके, और बिहार में भी कई सारे प्रपात आपको बताए गए, ठीक है। अब लिख लीजिएगा आप लोग एग्जाम्पल्स, उदाहरण, एग्जाम्पल्स या उदाहरण, एग्जाम्पल्स या उदाहरण लिखिएगा। अफ्रीका में विक्टोरिया फॉल, एग्जाम्पल लिखो, अफ्रीका में विक्टोरिया फॉल, ब्रैकेट में जाम्बेजी नदी लिख देना। अफ्रीका में विक्टोरिया फॉल, ब्रैकेट में जाम्बेजी नदी।
उसके बाद लिख दो कांगो नदी स्टैनली प्रपात, कांगो नदी स्टैनली प्रपात, कांगो नदी स्टैनली प्रपात। अब लिखो भारत के प्रमुख जलप्रपात, कांगो नदी स्टैनली जलप्रपात, भारत के प्रमुख जलप्रपात, भारत के प्रमुख जलप्रपात। लिखो जोग प्रपात, जोग, जोग प्रपात। नदी का नाम लिख देना सारावती, नदी का नाम लिख दो सारावती, सारावती, ठीक है। ब्रैकेट में कर्नाटक डाल देना, सीमोगा, कर्नाटक सीमोगा। उसके बाद लिखो धुआंधार जलप्रपात, धुआंधार जलप्रपात। सबसे पहले जोग जलप्रपात, सारावती नदी और सीमोगा कर्नाटक। उसके बाद धुआंधार जलप्रपात, नर्मदा नदी मध्य प्रदेश, धुआंधार जलप्रपात, नर्मदा नदी मध्य प्रदेश। जबलपुर का नाम सुना है? जबलपुर में ही है आपका धुआंधार जलप्रपात। पैसा वैसा होगा तो घूम आइएगा आप लोग। ये घूमने के लिए क्या चाहिए? पैसा। बिना पैसे के तो घूम पाएंगे नहीं। तो अगर पूरा भारत भ्रमण करना है तो UPSC क्वालिफाई कर लीजिए। भारत सरकार क्या करेगी? भारत भ्रमण करवाएगी। भारत सरकार क्या करवाएगी? भारत भ्रमण करवाएगी, भारत दर्शन करवाएगी। वही एक तरीका है फ्री में भारत घूमने का, और कोई तरीका आपके पास नहीं कि आप फ्री में भारत घूम सकते हैं। और खूब अच्छे से पूरा इंडिया घुमाती है भारत सरकार, ठीक है। उसके बाद लिखो हुंडरू जलप्रपात, हुंडरू, हुंडरू जलप्रपात नाम सुना है ना? स्वर्ण रेखा नदी, हुंडरू जलप्रपात, स्वर्ण रेखा नदी, रांची झारखंड। उसके बाद लिखो तीरथगढ़, तीरथगढ़, तीरथगढ़ जलप्रपात, तीरथगढ़ जलप्रपात, तीरथगढ़ जलप्रपात। लिखो कंगरा नदी या कांगरा नदी, कांगरा नदी, बस्तर छत्तीसगढ़, कांगरा नदी बस्तर छत्तीसगढ़। उसके बाद लिखो चचाई जलप्रपात, नाम सुना है ना, कल चर्चा किया था। चचाई, चचाई जलप्रपात, चचाई जलप्रपात, चचाई जलप्रपात लिख दो, मध्य प्रदेश। नदी तुम्हारा बीहड़ कोई नदी है क्या? बीहड़ तो नदी के द्वारा बनाया गया स्थलाकृति है, ठीक है। हाँ, लेकिन वहां पे एक छोटी सी नदी बहती है बीहड़ नाम से, ठीक है, याद रखो। बीहड़ क्या है आपका? एक तुम्हारा नदी के द्वारा बनाया गया क्या है? स्थलाकृति है। नदियां जब बहुत ज्यादा कटाव कर देती हैं ना, नदियां जब बहुत ज्यादा कटाव कर देती हैं तो बड़े बड़े नालियां बन जाती हैं। क्या बन जाती हैं? नालियां, उसे बीहड़ कहते हैं। उसे क्या बोलते हैं? बीहड़ बोलते हैं। तो यहाँ पे वो बीहड़ नहीं लिखा हुआ है, समझो आपका, यहाँ पे आपका सिंपल सा नदी लिखा हुआ है, मध्य प्रदेश, याद रखना, ठीक है। हुंडरू तुमने लिख ही लिया है। उसके बाद, उसके बाद लिख लो बारही पानी, बारेही पानी, बी ए आर या बी ई या B A R E H I P N A, Barehi पानी। नदी का नाम है बुद्ध बलंगा, बुद्ध बलंगा, उड़ीसा, छोटी सी नदी है, बुद्ध बलंगा लिखा हुआ है भाई, तुम देखो ना उसमें सबसे ऊपर क्या लिखा हुआ है, दिख नहीं रहा है क्या तुम लोगों को? उसमें जूम कर दीजिए भाई, थोड़ा फट रहा है। तुम ऐसे हाथ करोगे तो मुझे समझ में नहीं आएगा। वो देखिए क्या हाथ कर रहे हैं ऐसे सब। आए रुको, मैं बोल रहा हूं, लिखो तुम लोग। बदमाशी पहली बात नहीं, पहली बात बिल्कुल बदमाशी नहीं। अभी बुलवाऊंगा, एक लाइन से बाहर निकलवा दूंगा, बिल्कुल बदमाशी नहीं। मैंने बोला मैं बोल रहा हूं, मैं बोलने जा रहा हूं। स्टूडेंट हैं, स्टूडेंट की तरह रहिए, सिनेमा हॉल की तरह व्यवहार मत कीजिए। इस बात को ध्यान रखिए आप लोग हमेशा से। आराम से रिलैक्स होके आपको प्यार से पढ़ा रहा हूं और हर चीज़ को समझाते हुए पढ़ा रहा हूं। इसका मतलब ये नहीं है कि जो मन में आएगा वो कर देंगे आप। मैंने बोला मैं बोल रहा हूं, मैं बोलने जा रहा हूं। शोरगुल हल्ला नहीं हो सकता है, इस बात को याद रखिए आप लोग, ठीक है। सुन लो क्या कहते हैं। एक मेरे आ, सीनियर मत बोलो उनको, मैं बोलूँगा अपने चाचा जी बोलूँगा, ठीक है। और वो क्या कहते हैं, आईपीएस बन के रिटायर हुए समझो, उनका बड़ा सिंपल स्टेटमेंट था, ठीक है। और प्लस एक मेरे टीचर थे, उनकी डेथ उनकी डेथ हो गई है, तुम लोग उनकी किताब पढ़ते होगे, प्रोफेसर माजिद हुसैन, नाम सुना है? मुझे उनसे पढ़ने का सौभाग्य मिला, ठीक है। और वो क्या है आपका UPSC के आपके कॉपी चेक वाले बोर्ड मेंबर में भी थे। उनका बड़ा सिंपल सा एक स्टेटमेंट था कि अजीत, जब क्लास में पढ़ाने जा रहे हो तो बच्चों को एक बात बोलना कि जिस दिन तुम ये सोच लेते हो, क्या कहते हैं कि तुम्हें UPSC का BPSC का तैयारी करना है, उस दिन से तुम्हारे बिहेवियर में वो चीज़ दिखना चाहिए। उन्होंने बोला कि बच्चों से बोलना कि you are going to become a bureaucrats, तुम ब्यूरोक्रेट्स बनने जा रहे हो तो just behave like a bureaucrats, एक ब्यूरोक्रेट्स की तरह बिहेव करो तुम, तुम्हारे बिहेवियर में दिखना चाहिए। तुम लोग आम लोग नहीं हो। यहाँ पे जितने लोग बैठे हुए हो, मैं पटना की ही बातें कर लूँ आपका, तो मुझे बताओ पटना में तैयारी करने वाले बच्चों की बातें करूँ तो लगभग होंगे पचास साठ से एक लाख हजार, हाँ या ना? पढ़ने वाले बच्चे लाख से ऊपर होंगे ना। एक लाख से ऊपर बच्चों में कितने बच्चों को सौभाग्य मिला यहाँ पे बैठ के पढ़ने का? इतना जवाब दो, कितने लोगों को सौभाग्य मिला यहाँ बैठ के पढ़ने का? कितने लोगों ने सोचा कि मुझे ये काम करना है? इसका मतलब विशेष तो हो ना तुम। इसका मतलब आप बताओ जिस गांव से आए हो उस गांव में आप ही पढ़ने वाले थे या बहुत लोग थे? लेकिन BPSC क्वालिफाई करूंगा, UPSC क्वालिफाई करूंगा, आपने सोचा ना, इसका मतलब उसकी तुलना में आप विशेष हो कि नहीं हो? तो विशेष हो तो तुम ब्यूरोक्रेट्स बनने जा रहे हो, तो बिहेवियर भी तुम्हारा किसकी तरह होना चाहिए? ब्यूरोक्रेट्स की तरह। उनका सीधा कहना था बच्चों से बोलो कि पहले दिन से क्लास में जब तुम लोग आते हो तो just behave like a bureaucrats, तुम ऐसे बिहेव करो कि जैसे तुम ब्यूरोक्रेट्स हो, ऐसे बिहेव करो कि जैसे तुम एसडीएम बन चुके हो, आईपीएस बन चुके हो, वैसे बात करो, वैसे सिचुएशन को कंट्रोल करो, वैसे एक दूसरे को डील करो। तुम लोग तो लड़ लेते हो यार, क्लास में तुम लोग लड़ लेते हो। एसडीएम का काम लड़ना है या सिचुएशन को कंट्रोल करना है? कंट्रोल करना है ना, ठीक है। तो जितने लोग बैठे हुए हो आप बस मानिए कि आप ब्यूरोक्रेट्स बन चुके हो, उसकी तरह बात कीजिए, उसकी तरह चीजों को सोचिए। अगर दिमाग में बिहेवियर में आ गया तो सिलेक्शन थोड़ा आसान हो जाएगा, नहीं तो कोई बात नहीं, हुड़दंग करते रहिए, क्या दिक्कत है। मैंने बोला था क्या कहते हैं आपका कि ईमानदारी से मेहनत करोगे सिलेक्शन हो जाएगा, देर हो सकता है। तुम में से किसी ने पूछा था देर क्यों होगा? कुकर्मों के कारण देर होता है। ये क्लास में जो कुकर्म आप कर रहे हैं ना, इसी के कारण सिलेक्शन क्या हो जाता है, लेट होता है। ईमानदारी से फिर से मैं सारे बच्चों को बोल रहा हूं, आप लोग सामान्य नहीं हो, आप लोग क्या हो, विशेष हो। तुमने सोचा है कि तुम ये बनोगे और बन जाओगे, मुझे पता है, लेकिन बताओ बिहेवियर भी तुम्हारा उसकी तरह होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए? बिहेवियर तुम्हारा चपरासी वाला है और सपना क्या देखा है? नहीं हम तो BPSC में क्या कहते हैं एसडीएम बन जाएंगे ना, नहीं बनोगे। फिर बिहेवियर दिखाओ वैसा, ठीक है। पहुंचे तुम इंटरव्यू देने के लिए, प्री क्वालिफाई करके, मेंस क्वालिफाई करके इंटरव्यू देने के लिए पहुंचे, उसको दरवाजा खोलने में लेट हो गया, तुम चिल्लाने लगे, ऐसे कैसे हो गया आपका? हाँ तो फिर बोल देगा समझा देंगे तुमको हम।
आई बात में? इसलिए याद रखो पेशेंस, क्या रखना है? पेशेंस। मुझे बताओ एक ब्यूरोक्रेट जो आईएएस होता है, आईपीएस होता है, क्या सबसे पहले लाठी चार्ज का ऑर्डर देता है क्या? कभी नहीं। लाठी चार्ज लास्ट सिचुएशन है। सबसे पहले वो बात करता है। क्या करता है? बात करता है। समझो तुमको अपने गांव की एक समझो क्या कहते हैं स्टोरी सुनाता हूं। मेरे गांव के बगल में समझो क्या कहते हैं बाजार है, वहां पे रोड बनने वाला था। आईएएस में समझो आपका वहां पे फंड आया हुआ था, क्योंकि एक तुम ही आईएएस हो तो जो भी फंड आएगा तुम्हारे अंडर में आएगा। फंड आया हुआ था, लेबर की प्रॉब्लम, ध्यान सुनना, लेबर की प्रॉब्लम हो गई। जानते हो आईएएस डीएम था आपका, गया गांव में, उस बाजार में गया, बोला कोई बात नहीं, पूरी पब्लिक जमा है, डीएम जाएगा तो पब्लिक तो आएगी ही आएगी, ठीक है। कुछ नहीं किया उसने, फावड़ा उठाया और खुदाई करना शुरू कर दिया। दो तीन फावड़ा उसने खुदाई किया होगा, पूरी की पूरी पब्लिक ने बोला साहब हमारे रहते आप क्या कर रहे हैं, जाओ साहब के लिए खटिया खाट लेके आओ, पानी लेके आओ। साहब बैठ गए और पूरा खुदाई हो गया। ये एक पावर होता है किसका? डीएम का एक पावर होता है, एसडीएम का, ठीक है। पब्लिक का फेथ होता है उसके अंदर। पब्लिक तुमको काम करने नहीं देगी, लेकिन वैसा तुमको बनना पड़ेगा ना। तुम पहुंचे वहां पे, क्या कहते हैं, पब्लिक जुटी, बोलो मार के भगा दो इनको, ऐसे नहीं काम चलेगा, ठीक है ना। तो सबसे बोल रहा हूं क्या कहते हैं कि आप क्या कीजिए, आपका सब लोग पहले UPSC की तरह बिहेव कीजिए। UPSC की तरह क्या कीजिए, बिहेव कीजिए। वैसा बिहेवियर करेंगे तो सिंपल चीजें आसान हो जाएगी। मैं आपको प्यार से पढ़ाता हूँ, अच्छे से पढ़ाता हूँ, ठीक है। और मुझे लगता है कि जो मैं पढ़ा रहा हूँ आपको समझ भी आता होगा। और मुझे ये भी कहने में ये भी डाउट नहीं कि जितने लोग यहाँ बैठे हुए हो, कम से कम पचास परसेंट लोग ऐसे तो बन गए होंगे जिनका फेवरेट सब्जेक्ट Geography बन चुका है। लास्ट क्लास आते आते अस्सी परसेंट का फेवरेट Geography बना दूंगा, ये विश्वास है मेरा, समझो, ठीक है। तो अगर मैं इतना समझो मेहनत कर रहा हूं तो थोड़ा सा आप भी सपोर्ट कर दो। मैं बोल रहा हूं, ठीक है ना, मैं दोबारा बोलने जा रहा हूं। लिखा हुआ है समझो आपका बारेही पानी, मैं लिख देता हूं यहां पे लिखा हुआ है बारेही पानी, इंग्लिश में बोल देता हूं B A R E H I P A N I, Barehipani. ये जलप्रपात है समझो, नदी का नाम है समझो आपका, ठीक है, नदी का नाम है समझो बुद्धबलंगा, ठीक है, बुद्धबलंगा नाम लिखो, B U B U D H A, B U D H A, D H A B A L A N G A, B U D H A B A L A N G A, ठीक है। उड़ीसा लिख देना, मयूरभंज लिख देना, उड़ीसा या मयूरभंज याद रहेगा। ये भारत वाले जलप्रपात हैं। अब एक काम करेंगे आप लोग, बिहार वाले जलप्रपात को भी लिख लेंगे आप लोग, बिहार वाले जलप्रपात को भी आप लोग लिख लेंगे। देखिएगा बिहार के प्रमुख जलप्रपात, आप लोगों को BPSC में एक ऑप्शनल क्वालिफाइंग भी करना होगा ना, मुझे उम्मीद है कि आप में से बहुत सारे लोग Geography ऑप्शनल लेंगे। आऊँगा पढ़ाने, टेंशन मत लेना, ठीक है। Geography ऑप्शनल लोगे, पढ़ाने आऊँगा मैं, क्या कहते हैं, फिर और चीज़ें डिस्कस की जाएगी। क्वालिफाइंग है ना, वो क्वालिफाइंग है तो क्वालिफाई तो करना ही पड़ेगा, ठीक है। डिस्कस करते हैं। नाम बोलता हूं पहले, पहला है समझो कोकोलट, K O K O L A T, K O K O L A T, इसको लिख देना नेवादा, नवादा, गलती होगी माफ कीजिएगा, नवादा, ठीक है, नवादा, हाँ बोल रहे हैं, डोंट वरी, नवादा। लिखो यहां पे देखो कोई एक तुमको नदी नहीं मिलेगी, छोटा सा एक स्ट्रीम है। स्ट्रीम का मतलब क्या है, सहायक है। छोटी सी एक स्ट्रीम है कोडरमा के नाम से, वहां पे तुम देखोगे तो वहां पे कोडरमा का पठार मिलेगा, ठीक है। तो लिखो कोडरमा पठार की एक सहायक नदी या कोडरमा स्ट्रीम, कोडरमा पठार की कोडरमा स्ट्रीम, कोडरमा पठार की कोडरमा स्ट्रीम। स्ट्रीम का मतलब छोटी नदी होता है। अगला है सुखलदारी, सुखलदारी, नेक्स्ट है आपका सुखलदारी, सुखलदारी नदी का नाम लिख देना कन्हर नदी, कन्हर नदी कन्हर है और रोहतास है, रोहतास। अगला है दुआ कुंड, अगला है दुआ कुंड, हाँ धुआ कुंड, डी एच यू है, धुआ, धुआ कुंड, डी एच यू है, धुआ कुंड, ठीक है। लिख लो काओ नदी, के ए ओ, काओ, के ए ओ, ठीक है, इसको भी लिख देना रोहतास, रोहतास। अगला लिखो देवदरी, देवदरी, देवदरी यहां लिखा हुआ है, देवदरी कर्मनासा, देवदरी कर्मनासा, रोहतास, रोहतास, देवदरी, ठीक है, नदी का नाम क्या है, कर्मनासा। उसके बाद आपका लिखो तेलहर कुंड, तेलहर कुंड, तेलहर कुंड, तेलहर कुंड, नदी का नाम है सूरा, पश्चिमी सूरा या वेस्ट सूरा, तेलहर कुंड, वेस्ट सूरा, रोहतास, रोहतास, ठीक है ना। और भी काम कीजिएगा आप लोग, और भी बिहार के जो जलप्रपात है उसको ढूंढ करके आप क्या कीजिएगा, लिख लीजिएगा उसे आप लोग।